नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरी और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर जो आपको बता दे आ रही है पंजाब से। जी हां, पंजाब से बड़ी खबर यह है कि भगोड़े Amritpal Singh को आज सुबह ठीक छह बजकर पैंतालीस मिनट यानी कि पौने सात बजे Punjab Police ने Moga से अरेस्ट कर लिया है। जी हां, वही भगोड़ा Amritpal Singh जो पिछले कुछ दिनों से आंख मिचौली खेल रहा था पुलिस के साथ। Amritpal Singh को रोडे गांव में एक गुरुद्वारे से गिरफ्तार किया गया है और गिरफ्तारी से पहले Amritpal Singh जो है गुरुद्वारे में प्रवचन दे रहा था और यहां पर जो है वह अपने समर्थकों की भीड़ के साथ जो है वो सरेंडर करना चाहता था। उसे जो है बठिंडा एयरपोर्ट से अब फ्लाइट के जरिए जो है असम की Dibrugarh jail ले जाया जा रहा है, जहां पर पहले से ही यहां पर अमृतपाल के साथियों को रखा गया है। असम में ही उनको ले जाया गया पहले से ही और Amritpal Singh पर NSA के तहत जो है केस दर्ज है। Amritpal Singh पिछले छत्तीस दिनों से फरार चल रहा था। जी हां, छत्तीस दिनों से उसने अपने एक समर्थक की रिहाई के लिए दरअसल कुछ हफ्तों पहले तेईस फरवरी को पंजाब के अजनाला थाने पर हमला किया था और उसके बाद जो है अठारह मार्च को Punjab Police ने केंद्रीय सुरक्षा बलों के साथ मिलकर उसकी गिरफ्तारी के लिए घेराबंदी की थी, लेकिन उस समय Amritpal Singh गिरफ्त में नहीं आया था और वो फरार हो गया था, जिसके बाद हाईकोर्ट ने फटकार भी लगाई थी Punjab Police को, पंजाब सरकार को। और गिरफ्तारी से पहले क्या कहा Amritpal Singh ने, आइए आपको बताते हैं। Amritpal Singh ने कहा कि ये जरनैल सिंह भिंडरावाले का जन्म स्थान है, उसी जगह पर हम अपना काम बढ़ा रहे हैं और अहम मोड़ पर खड़े हुए हैं। एक महीने से जो कुछ भी हो रहा है वह सभी ने देखा है, ये कहा गया Amritpal Singh की तरफ से। इतना ही नहीं, आगे गिरफ्तारी को लेकर क्या कहा गया, गिरफ्तारी को लेकर कह रहे हैं Amritpal Singh कि अगर सिर्फ गिरफ्तारी की बात होती तो गिरफ्तारी के बहुत तरीके थे, हम सहयोग करते, दुनिया की कचहरी में हम दोषी हो सकते हैं, लेकिन सच्चे गुरु की कचहरी में नहीं। उसके बाद Amritpal Singh की तरफ से कहा जाता है कि एक महीने बाद फैसला किया, इसी धरती पर लड़े हैं और लड़ेंगे, जो झूठे केस हैं उनका सामना करेंगे और गिरफ्तारी अंत नहीं शुरुआत है। झूठे केस बताया जा रहा है। पूरी दुनिया ने विजुअल्स देखे हैं जब उस थाने पर लाठियों से, तलवारों से हमला किया गया था। वहीं अमृतपाल समर्थकों की भीड़ के साथ जो है सरेंडर करना चाह रहा था, लेकिन इसके लिए जो है वो पहले शनिवार रात को Moga के गांव रोडे पहुंचता है। वहां पर जो Amritpal Singh के करीबी पहले से ही मौजूद थे, वो करीबी जो है Punjab Police के अफसरों से संपर्क करते हैं और इसके लिए रविवार यानी कि आज का दिन जो है वो चुना जाता है कि आज के दिन सरेंडर किया जाएगा। और अमृतपाल जो है वो सरेंडर के वक्त शक्ति प्रदर्शन करना चाहता था।
तमाम अपने समर्थकों को लेकर के सरेंडर करना चाहता था। वहीं Punjab Police को यह आशंका थी कि भीड़ जमा होने पर किसी तरह का माहौल जो है वो बिगड़ सकता है और इसी वजह से अमृतसर के एसएसपी सतिंदर सिंह और उनके साथ Punjab Police इंटेलिजेंस के आईजी रविवार सुबह ही गांव रोड़े के गुरुद्वारे में पहुंच जाते हैं। जी हां, और सादी वर्दी में जो है वहां पर पुलिस पहुंचती है और सादी वर्दी में पहुंची हुई पुलिस ने सुबह ही Amritpal Singh को गिरफ्तार कर लिया। Amritpal Singh ने सरेंडर किया या फिर गिरफ्तार हुए, इसको लेकर सुबह से ही लोगों में असमंजस की स्थिति थी। इसको लेकर आईजी सुखचैन गिल क्या बोले हैं वो भी आपको बताते हैं, लेकिन आपको हम क्लियर कर दें कि बार-बार ये कहा जा रहा था कि सरेंडर किया है, सरेंडर किया है, आत्मसमर्पण किया है, लेकिन पुलिस ने साफ कर दिया है कि ये सरेंडर नहीं बल्कि उसको पुलिस ने गिरफ्तार किया है। हालांकि यहां पर तैयारी थी सरेंडर करने की, तभी वो प्रवचन दे रहा था वहां पर। आइए आपको बताते हैं पुलिस ने क्या कहा। पुलिस ने कहा कि हमने Amritpal Singh को अरेस्ट किया है, अंदर क्या-क्या हुआ इस बारे में टिप्पणी करना सही नहीं है, ठीक नहीं है। हमने ये कार्रवाई यानी कि ये एक्शन इंटेलिजेंस इनपुट के आधार पर किया और गुरुद्वारे को घेरने के बाद ही Amritpal Singh को NSA नेशनल सिक्योरिटी एक्ट राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत गिरफ्तार कर लिया गया। तो यानी कि यहां पर यह चीज साफ हो चुकी है कि ये सरेंडर नहीं है, ये गिरफ्तार किया गया है। वहीं Punjab Police ने ट्वीट करते हुए एक जानकारी भी दी। ये जो जानकारी शेयर की सुबह लगभग पौने आठ बजे कि Amritpal Singh जो है पंजाब के Moga से गिरफ्तार हुआ है और आगे की जानकारी भी शेयर की जाएगी। लेकिन Punjab Police ने जो है अपील भी की पंजाब के नागरिकों से और अपील करते हुए कहा कि नागरिकों से शांति और सद्भाव बनाए रखने का आग्रह है और कोई भी जो है फर्जी खबर को, फेक NEWS को शेयर ना करे। हमेशा कोई भी NEWS आए उस NEWS को सबसे पहले वेरीफाई किया जाए और वेरीफाई करने के बाद ही उस NEWS को शेयर करें। इससे जो है असमंजस की स्थिति बन सकती है, इसलिए अपील की गई है। पिछले लगभग एक महीने में Amritpal Singh को कई जगहों पर देखा गया था। उसने जो है वीडियो भी जारी किए थे। एक के बाद एक जो है Amritpal Singh के साथी पकड़े गए और अब आखिरकार जो है उन साथियों के पकड़े जाने के बाद Amritpal Singh भी सरेंडर करने आ रहा था और गिरफ्तार हुआ। इसके पहले Punjab Police ने ना ही सिर्फ पंजाब के अंदर बल्कि राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और नेपाल की सीमा से सटे इलाकों में Amritpal Singh की तलाश की थी, लेकिन वो जो है हाथ नहीं आया था। लेकिन उसके अलग-अलग जगहों से फोटोज, वीडियोज जो है वो सामने आ रहे थे। वहीं कुछ दिन पहले यानी कि 20 अप्रैल को Amritpal Singh की एनआरआई पत्नी किरणदीप कौर को अमृतसर एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन अधिकारियों ने रोक लिया था, क्योंकि वह जो है लंदन जा रही थी। गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर किरणदीप से 3 घंटे तक पूछताछ चली। इसके बाद किरणदीप को छोड़ दिया गया था और पुलिस सूत्रों के मुताबिक जो खबर सामने आई कि Amritpal Singh जो है वो बैसाखी के दिन यानी कि 14 अप्रैल को सरेंडर करना चाहता था, लेकिन उसकी कुछ शर्तें भी थी Amritpal Singh की, और उसकी शर्त यह थी कि वह बठिंडा के तलवंडी साबो स्थित तख्त श्री दमदमा साहिब आकर के सरेंडर करना चाहता है बैसाखी के दिन 14 अप्रैल को। और जैसे ही इंटेलिजेंस को ये खबर पता लगी और Punjab Police को इसकी भनक लगी तो उन्होंने Amritpal Singh को दमदमा साहिब पहुंचने से पहले ही जो है रोकने के लिए पुलिस सुरक्षा जो है वो यहां पर कड़ी कर दी, और जिसके बाद वो जो है वहां पर जाकर के तो सरेंडर नहीं किया गया, लेकिन अब आखिरकार Moga के रोड़े पहुंचा और यहां पर जो है पुलिस ने उसे पकड़ लिया। Amritpal Singh को Punjab Police ने जिस रोड़े गांव से पकड़ा है ये वही गांव है जहां पर जरनैल सिंह भिंडरांवाला का जन्म हुआ था। ये जैसा अपने बयान में भी बताया Amritpal Singh ने। और इतना ही नहीं, Amritpal Singh ने Waris Punjab De का मुखिया बनने के लिए यहीं पर आकर के जो है दस्तारबंदी समारोह का आयोजन भी किया था। इतना ही नहीं, यहां पर आईएसआई से संबंध भी सामने आए थे Amritpal Singh के। खुद भारतीय खुफिया एजेंसियों का इसमें यह आरोप है कि Amritpal Singh के पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई और उसके साथ साथ खालिस्तान आतंकी समूहों के साथ संबंध है, और आईएसआई ने उन्हें जॉर्जिया में अलगाववादी एजेंडे को अंजाम देने के लिए ट्रेनिंग भी दी थी। ये खबर सामने आई थी कि क्योंकि पहले वो दुबई में था, दुबई से जब पंजाब आकर के पूरा मूवमेंट उसने चलाना शुरू किया, एक जो पहले एकदम कूल बॉय था वो आकर के कैसे जो है एक पूरा यहाँ पर माहौल बनाता है खालिस्तान के लिए, और उससे पहले उसको ट्रेनिंग जो है वो जॉर्जिया में दी जाती है, और किसकी तरफ से दी जाती है? पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई की तरफ से। बहरहाल अब यहाँ पर गिरफ्तारी हो चुकी है, असम की Dibrugarh jail जो है वो ले जाया जा रहा है यहाँ पर फ्लाइट के जरिए। और इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।